क्या आप भी इस तरीके का youtube thumbnail डिज़ाइन करना चाहते हैं CorelDRAW में? अगर हाँ तो वीडियो को पूरा देखिए और बेहतरीन तरीके से सीख लीजिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि youtube thumbnail का जो साइज होता है वो पिक्सल में बारह अस्सी इंटू सात सौ बीस होता है। आप अपने CorelDRAW में देखेंगे तो हो सकता है यहाँ पे इंचेस लिखा हो, तो आपको इंचेस पे क्लिक करना है और नीचे यहाँ पे पिक्सल्स लिखा होगा, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पिक्सल्स पे क्लिक कर देंगे यहाँ पे आ जाएंगे आप, तो इसको आपको बारह सौ अस्सी कर देना है, ऊपर वाले को बारह सौ अस्सी, और उसके बाद आपको कीबोर्ड से टैब प्रेस करना है। नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप टैब प्रेस करेंगे ऑटोमेटिक आप नीचे आ जाएंगे। और टैब प्रेस करने के बाद इसमें आप सात सौ बीस लिखेंगे और इंटर प्रेस कर देंगे। इतना करने के बाद ये आपका साइज परफेक्ट बन जाएगा। अब जो आपको thumbnail बनाना है ना, इसी के अंदर बनाना है। तो यहाँ पे हमने एग्जांपल के लिए thumbnail लिया है और इसी को हम बनाएंगे क्योंकि ये thumbnail थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है। इसी टाइप के thumbnail बना करके आप चाहें तो फाइबर पे अर्निंग भी कर सकते हैं, फेसबुक ग्रुप से भी अर्निंग कर सकते हैं। उसका मैंने वीडियो बना दी है अपने मेन चैनल trbahadurpur पे, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर इस thumbnail में क्या किया गया है। दो तीन कलर को मैच किया गया है और टेक्स्ट को थोड़ा सा बोल्ड किया गया है और एक फेस को डाला गया है जो कि थोड़ा सा अजीब टाइप से दिख रहा है। वाओ, इस टाइप से दिखाने के लिए इसमें एक फेस डाला गया है जिसको हम गूगल से डाउनलोड कर लेंगे। तो हम यहाँ पे आएंगे और रेक्टेंगल टूल पे डबल क्लिक करेंगे तो हमारा एक बॉक्स पूरे साइज में बन जाएगा। इसमें कोई भी कलर पहले दे देते हैं। याद रहे मैं CorelDRAW दो हज़ार बीस यूज कर रहा हूँ। अगर आपके पास कोई और CorelDRAW होगा तो हो सकता है थोड़े बहुत फंक्शन इधर उधर हो, लेकिन हर सॉफ्टवेयर में आप इसे बना सकते हैं। अब इसमें हम सेम यही कलर डालना चाहते हैं, तो अगर हमको सेम यही कलर डालना है तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे, आई ड्रॉपर टूल पे इस पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो कलर आपको चाहिए उसको ले लेंगे। आप देखेंगे मैं यहाँ पे ले जाकर ओके किया, ये कलर मेरा यहाँ पे नीचे आ गया। मैं अब इस पर क्लिक करूँगा तो मेरे पेज में ये कलर ऐड हो चुका है। और बेहतरीन अगर आपको बनाना है कोई भी thumbnail तो मैं तो यही कहूँगा कि एक बार thumbnail आप गूगल से सर्च करके ला लीजिए और उसी का कलर आप यहाँ पे चुरा लीजिए, बेहतर रहेगा। जब दस, बारह, पंद्रह, बीस ऐसे डिजाइन आप बनाने लगेंगे खुद आपको आइडिया हो जाएगा कि कलर कहाँ पे कौन सा यूज़ करना है। स्टार्टिंग के लिए कलर चुराना सीखो। अब इसको थोड़ा सा यहाँ पे टेढ़ा किया गया है तो हम उसको भी करेंगे और उसको करने के लिए हम यहाँ पे आ जाएंगे। टू पॉइंट लाइन होता है, हम इसको सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से खींच के हम यहाँ पे ओके कर देंगे। दूसरा भी तरीका है, आप जो चाहे वो तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। हम आपको इसमें दूसरा तरीका ही दिखा देते हैं, इसको नहीं बताते। इसको हम यहाँ पे डिलीट करते हैं और इसको सिलेक्ट करेंगे और अपने कीबोर्ड से कंट्रोल क्यू, कंट्रोल क्यू करने से ये कर्व हो जाएगा। शेप टूल पर पे आएंगे और इसको यहाँ पे ला के रख देंगे और इस वाले को हम यहाँ ला देंगे। जितना हमको तिरछा इसको करना है उतना हमने कर लिया। अब फिर से हम रेक्टेंगल टूल पर आकर डबल क्लिक करेंगे क्योंकि हमको इधर भी एक कलर चाहिए और इसमें हम ये वाला कलर फिल कर लेते हैं।
ठीक, इसमें तो कोई और कलर है, अगर सेम हमको कलर यही चाहिए तो फिर हम कलर यहाँ से चुराएंगे और इस पर क्लिक करके ये कलर हम ले लेंगे। इस तरीके से हमने ये बना लिया। अब इसके बाहर जो ये सब थोड़ा सा डिज़ाइन आप देख रहे हैं, इसको भी बहुत ही आसानी के साथ आप बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो गूगल से इसको डाउनलोड भी करके लगा सकते हैं। हम इसको डाउनलोड करेंगे, हमने इसको डाउनलोड कर लिया। फिर से हम coreldraw में आते हैं और डाउनलोड वाले फोल्डर में अपने जाएंगे पहले, वहाँ से इस इमेज को लाएंगे coreldraw में। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसको रख दिया। अब इसके साइड में ये जो बना है इसको भी हम बनाने की कोशिश करते हैं। काफ़ी आसान है, बीजे टूल से बहुत ही जल्दी हम इसको बना सकते हैं। तो यहाँ से हम बीजे टूल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे, फिर थोड़ा दूर यहाँ पे, और फिर आकर के हम यहाँ पे इसको बंद कर देंगे। और यहाँ से कोई भी कलर पहले रैंडम फिल कर लेते हैं, जैसे मैं पीला फिल कर लिया, आउटलाइन इसका हम हटा देंगे। अब इसी को हम कई जगह डुप्लीकेट करते हैं, राइट क्लिक करने से ये हमारा डुप्लीकेट हो जाता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने थोड़ा बहुत बना दिया, बेहतरीन नहीं बना है लेकिन बन गया है। जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे बन जाएगा। वैसे इस पे मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये आपको गूगल पे मिल जाएगा, थोड़ा सा खोजना पड़ेगा कि किस नाम से आता है। तो अगर नहीं खोजेंगे, थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो बना लेंगे। जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे अपनी स्किल को ही आप डेवलप करेंगे। तो यहाँ पे हमने बना लिया। अब इसका कलर हम थोड़ा बहुत हल्का और करेंगे, तो किसी एक को हम सिलेक्ट करते हैं और इस हल्के वाले पे क्लिक करेंगे, देर तक क्लिक किए रहेंगे और उसके बाद फिर इससे भी जो हल्का है इस पर हम क्लिक कर देंगे। ठीक है, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये क्लिक हो चुका है। बाहर से सबको सिलेक्ट करेंगे और सब में हम यही कलर फिल कर देंगे। इसी तरीके से नीचे से इन सबको और इसमें भी हम यही कलर फिल कर देंगे। अब आप देखेंगे कि ये बिल्कुल नहीं दिख रहा है, तो थोड़ा सा आपको चाहे तो डार्क रख सकते हैं, नहीं तो इसी को डुप्लीकेट कर देंगे। यहाँ ला करके राइट क्लिक करेंगे तो थोड़ा बहुत दिखने भी लगेगा, अच्छा भी लगने लगेगा। मैंने बोला आप जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा बेहतरीन आप डिज़ाइन तैयार कर लेंगे। वैसे thumbnail डिज़ाइन पे तो इतना मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप लर्निंग पीरियड में हैं, अभी सीख रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ही बेहतर है कि आप मेहनत करें जितना ज़्यादा कर सकते हैं। अब चूंकि बाहर वाला हिस्सा हमारा नहीं दिख रहा है तो हम अंदर वाले को ही थोड़ा सा और डार्क कर देंगे या इन सबको थोड़ा और लाइट करेंगे। तो हम इस पर क्लिक करते हैं और फिर से इस पर क्लिक करेंगे और इसको और ज़्यादा लाइट करेंगे, हम इतना लाइट करते हैं। ठीक है, अब हमारा ये दिख रहा है। सबको सेलेक्ट करके कंट्रोल are कर देंगे, सब में यही कलर फिल हो जाएगा। अब हमारा ये दिखने लगा, लेकिन यहाँ पे आप नोटिस करेंगे थोड़ा सा ये थ्री डी टाइप का दिख रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ऑरेंज वाला है ना, इस पर क्लिक करेंगे और अपने कीबोर्ड से न्यूमेरिक कीबोर्ड जो दाहिने साइड में एक दो तीन गिनती लिखा होता है दाहिने हाथ की तरफ, उस कीबोर्ड से हम प्लस दबाएंगे। प्लस दबाने से क्या होता है कि इसका हमारा डुप्लीकेट हो जाता है, यानी ये दो कॉपी हो गया।
अब दो कॉपी हो गया तो क्या करेंगे, शेप टूल पे आएंगे और यहाँ से पकड़ के इसको थोड़ा सा अंदर इतना खींच देंगे। इतना हमने इसको खींच दिया, लेकिन कुछ तो पता नहीं चल रहा, ये थ्री डी तो लग ही नहीं रहा है। अब हम क्या करेंगे, फिर नीचे वाले को सिलेक्ट करेंगे इस तरीके से और यहाँ पे ऑरेंज वाले पे क्लिक करेंगे थोड़ा देर तक और इसका डार्क वाला वर्जन हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, या फिर लाइट वाला आप लेना चाहें तो लाइट ले सकते हैं। हम लाइट ही ले लेते हैं, तो हम ऊपर क्लिक कर देंगे इस पर। आप देखेंगे हमारा यहाँ पे लाइट वर्जन हो गया और ये थोड़ा बहुत ठीक ठाक हमको थ्री डी भी दिखने लगा। अब थोड़ा इसके अंदर भी जहाँ पे ये यूट्यूब लिखा है ना, वहाँ पे भी यही चीज़ फिल किया गया है। तो एक बॉक्स यहाँ से लेंगे और इस तरीके से हम एक बॉक्स बना लेंगे, ठीक है, इस तरीके से। और बॉक्स में भी हम ये कलर फिल कर देंगे और इसका आउटलाइन हम ख़त्म कर देंगे। आउटलाइन हटाने के लिए यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक कर देंगे तो आउटलाइन हमारा हट जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसी पे रेक्टेंगल पे एक बार और क्लिक करेंगे और इस वाले को पकड़ के थोड़ा सा यहाँ पे हम नीचे कर देंगे। हमने बहुत ज़्यादा पतला बना दिया तो हम इस पर क्लिक करेंगे और थोड़ा सा इसको चौड़ा कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप खुद जब काम करेंगे आपको लगेगा कि कहाँ पे हम कमी कर रहे हैं। तो ये हमारा रेडी हो चुका है। अब इसमें यहाँ पे थोड़ा सा और आप देखेंगे तो एक लाइट इफेक्ट है, आप लाइट इफेक्ट गूगल से ले सकते हैं। इसके बाद एक और बॉक्स हमको नीचे बनाना है बिल्कुल इसके, ताकि हम उसमें thumbnail लिख सकें। तो यहाँ पे फिर से हम आएंगे और एक बॉक्स बना लेते हैं इतना चौड़ा, और इसमें हम ब्लैक कलर फिल करेंगे, आउटलाइन इसका भी हटा देंगे। पिक टूल पर आएंगे और इस पर एक बार क्लिक कर देंगे और ऊपर इस तरीके से हम खींच लेंगे, हो गया हमारा। और इसके ऊपर वाव लिखने के लिए भी एक बॉक्स बनाना है। देखिए ये बॉक्स भी हमारा पतला हो गया, इसको भी हमको चौड़ा करना था। तो फिर से हम इस पर क्लिक करेंगे और इसको थोड़ा सा चौड़ा कर लेंगे हम यहाँ से। इसी तरीके से ऊपर भी एक बॉक्स बनाते हैं और इस पर भी एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ से घुमा देंगे इस तरीके से, ये ऊपर वाला हिस्सा हो जाएगा। इसमें भी हम ब्लैक कलर फिल करेंगे, आउटलाइन हटा देंगे इसका। आप देख सकते हैं इस वाले में लाइट का इफेक्ट ऊपर और नीचे दोनों आ रहा था, वैसे ये अंदर से लाइट का इफेक्ट आ रहा था, लेकिन हम यहाँ ऊपर ही लगा दिए हैं क्योंकि जैसा लाइट इफेक्ट हमको चाहिए वैसा मिल ही नहीं पाया है। चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी हमारा चलेगा। अब हम लिख लेते हैं टेक्स्ट को अपने और उसको भी सेट कर लेते हैं। सारा लेटर कैपिटल है ताकि दिखने में ज़्यादा आकर्षित हो। तो हमने यहाँ पे टेक्स्ट को टाइप कर लिया। सिर्फ कैपिटल लेटर रखने से नहीं होगा, इसको थोड़ा सा हमको बोल्ड भी रखना पड़ेगा। तो यहाँ से आप चाहें तो एरियल ब्लैक ले सकते हैं। एरियल ब्लैक आप क्लिक करेंगे, ये बोल्ड हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल के प्रेस करेंगे, क्योंकि तीनों को हमने एक बार में लिखा था। कंट्रोल के कर दिया, ये तीनों अलग हो गया। अब हम इसको यहाँ पे लाएंगे और इसको फिर यहाँ पे और इसको हम यहाँ पे लाएंगे, लेकिन तीनों का कलर हमको वाइट करना है। तो इसको सिलेक्ट करेंगे और हम वाइट कर देंगे, ठीक है। अब इसके अंदर हम सेट करेंगे। ये हमारा कुछ बड़ा हो गया है तो थोड़ा सा छोटा कर देंगे और एक बार क्लिक करके इसको भी इस तरीके से घुमा लेंगे, जिस तरीके से हमने बॉक्स को घुमाया था। यहाँ पे रखेंगे।
यूट्यूब को यहाँ लाएंगे, इसको भी एक बार क्लिक करके इस तरीके से घुमा लेंगे, थोड़ा सा बड़ा कर लें। इसी तरीके से thumbnail को भी। इतना सारा हमने कर लिया। अब रही बात कि फेस कैसे लगाएंगे, तो फेस को आप फेस एक्सप्रेशन लिख के गूगल पे सर्च कर सकते हैं, या वाव लिखा हुआ है तो वाव फेस एक्सप्रेशन लिख के सर्च कर सकते हैं। एक बार हम सर्च करते हैं और लाके यहाँ पे लगा देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये इमेज ले लिया, ये ट्रांसपेरेंट नहीं था तो इसको हमने ट्रांसपेरेंट बनाया है। ऑनलाइन बहुत ही कम पाँच सेकंड के अंदर ट्रांसपेरेंट बन जाता है। किस तरीके से बनता है उसका वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे बना दिया है, आप देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो अब हम इसको यहाँ पे सेट करेंगे, बड़ा कर लेंगे ताकि ये पूरे हमारे जो बैकग्राउंड है उसके अंदर आ जाए, और इसको हम पावर क्लिप के ज़रिए अंदर कर देंगे। इसको हमको पावर क्लिप करना है इसके अंदर, तो पहले हम बाहर लाएंगे इसको, राइट क्लिक करेंगे, पावर क्लिप इनसाइड, और इसके अंदर कर देंगे। अंदर करने के बाद आप देख रहे हैं ये सही से नहीं दिख रहा है, तो एडिट में जाएंगे और इसको सेट करेंगे। अब हमारा ये ठीक है, फिनिश पे क्लिक कर देंगे, लेकिन नीचे वाला हिस्सा कट रहा है, फिर से हमको एडिट करना पड़ेगा और थोड़ा सा यहाँ से और बड़ा कर देते हैं। अब सही है, फिनिश पे कर देंगे, ये फिनिश हो गया, हमारा सेट भी हो गया। तो इस तरीके से आप यूट्यूब का thumbnail डिजाइन कर सकते हैं और डिजाइन करने के बाद आप उससे अर्निंग भी कर सकते हैं। वीडियो देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है।